देश की राजधानी दिल्ली क्या coronavirus के विरुद्ध Herd Immunity के करीब पहुंच रही है? दिल्ली में कोरोना का फैलाव क्या है, इसका आकलन करने के लिए दिल्ली सरकार समय समय पर सीरो सर्वे कराती है। हाल ही में दिल्ली सरकार ने दिल्ली में पांचवा सीरो सर्वे करवाया, जो कि अब तक का सबसे बड़ा सीरो सर्वे है। सूत्रों के अनुसार इस सर्वे के शुरुआती रुझान ये कहते हैं कि दिल्ली के एक जिले में साठ प्रतिशत लोग ऐसे पाए गए हैं जिनमें कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी मिली, यानी वो जाने अनजाने में कोरोना से संक्रमित होकर ठीक भी हो गए, जबकि बाकी जिलों में पचास प्रतिशत से ज्यादा ऐसे लोग मिले जो coronavirus के संपर्क में आए और ठीक भी हो गए। यानी संकेत ये कहते हैं कि दिल्ली की आधी से ज्यादा आबादी कोरोना के संपर्क में आकर ठीक भी हो चुकी है। तो सवाल ये है, क्या दिल्ली में कोरोना के खिलाफ Herd Immunity आ गई है? Herd Immunity का मतलब है कोरोना के खिलाफ एक तरह की आंतरिक सुरक्षा, क्योंकि व्यक्ति के शरीर में कोरोना के खिलाफ antibodies बन गई है, क्योंकि वो वायरस या बीमारी के संपर्क में आ चुके हैं। जानकार मानते हैं कि अगर आबादी के साठ से सत्तर प्रतिशत हिस्से में कोरोना के खिलाफ इस तरह की सुरक्षा आ जाए तो इसे Herd Immunity कहते हैं। और Herd Immunity के आने से वायरस ट्रांसलेशन की चेन टूट जाती है और इसका फैलाव कम हो जाता है। दिल्ली में औपचारिक रूप से अभी छह पॉइंट तैंतीस लाख लोग ही संक्रमित पाए गए हैं, लेकिन सीरो सर्वे इशारा कर रहा है कि दिल्ली की आधी आबादी यानी करीब दो करोड़ की आबादी में से एक करोड़ से ज्यादा लोग अब तक coronavirus के संपर्क में आ चुके हैं। आपको बता दें कि सीरो सर्वे में व्यक्ति के शरीर से खून के सैंपल लिए जाते हैं और देखा जाता है कि खून में कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी इम्यूनोग्लोबुलिन आई जी जी है या नहीं। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Daily Trending News की रिपोर्ट, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग News के लिए।